मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में मंगल, गुरु, शुक्र और शनि की युति हो, यानी कि आपकी जन्म कुंडली में किसी भी भाव में, किसी भी राशि में मंगल, गुरु, शुक्र और शनि एक साथ बैठे हों, तो ऐसा व्यक्ति तेजस्वी और बुद्धिमान, विद्वान, चतुर स्वभाव का होता है। ऐसा व्यक्ति धनवान होता है और धन कमाने में माहिर होता है। इनको पता होता है कि कहाँ से कैसे ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है। ये लोग पैसे कमाने में माहिर होते हैं, बुद्धिमान होते हैं और धन कमाने के लिए, पैसे कमाने के लिए अपनी बुद्धि का पूरा प्रयोग भी करते हैं। ऐसे लोग साहसी, पराक्रमी और निडर स्वभाव के होते हैं, यानी कि ऐसे लोग बड़े से बड़े काम में रिस्क लेते हैं और रिस्क लेकर के काम करते हैं। ये लोग चालाक और धोखेबाज किस्म के व्यक्ति होते हैं, यानी कि ये अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को धोखा भी दे देते हैं और दूसरों का फ़ायदा भी उठाते हैं। इन लोगों को पता होता है कि किस व्यक्ति से क्या लाभ लेना है, किस व्यक्ति का कैसे उपयोग करना है। ये लोगों का फ़ायदा उठाते रहते हैं, यानी कि दूसरों से अपने काम करवाते रहते हैं। ये लोग दूसरों को ठगने का भी काम करते हैं, यानी कि किसी व्यक्ति को ठग लेते हैं, उसको धोखा दे देते हैं और कभी-कभी दूसरों के हिस्से का धन भी, दूसरों के हिस्से का पैसा भी अपने पास रख लेते हैं, उसको लौटाते नहीं हैं। ये लोग अति कामुक प्रवृत्ति के होते हैं और स्त्रियों के विषय में चंचल होते हैं। स्त्रियों के विषय में चंचल का मतलब है कि इनके प्रेम संबंध बहुत सारे बनते हैं और शारीरिक संबंध भी बहुत बनते हैं। यदि किसी स्त्री की कुंडली में मंगल, गुरु, शुक्र और शनि एक साथ बैठे हों तो वह स्त्री पुरुषों के विषय में चंचल होगी, यानी कि उसके बहुत सारे पुरुषों से शारीरिक संबंध और प्रेम संबंध बनेंगे। इन लोगों के कभी-कभी विवाह के बाद में भी प्रेम संबंध बनते हैं, यानी कि अनैतिक संबंध बनते हैं। लेकिन ये लोग समाज में सम्मानित होते हैं और प्रसिद्ध भी होते हैं। समाज के लोग इनका बहुत सम्मान करते हैं और भले ही पीठ पीछे इनकी बुराई करें, लेकिन सामने इनको कुछ नहीं बोल पाते, यानी कि समाज में इनका दबदबा होता है। ये लोग प्रसिद्ध होते हैं, अपने समाज में या फिर अपने क्षेत्र में प्रसिद्ध होते हैं।
ये लोग विद्वान और विनम्र स्वभाव के होते हैं, यानी कि कई विषयों के जानकार होते हैं, कई कामों के विषय में जानने वाले होते हैं अथवा कई तरह की कलाओं को जानने वाले होते हैं और विनम्र भी होते हैं, यानी कि जहाँ पर झुकना है वहाँ पर झुक करके अपना काम बना लेते हैं। ये लोग अपना काम बनाने में माहिर होते हैं और विद्वानों के और समाज के बड़े लोगों के, यानी कि समाज के श्रेष्ठ लोगों के प्रिय होते हैं। यानी कि जो इनके आसपास के लोग होते हैं, उनमें जो विद्वान लोग हैं, उनमें जो श्रेष्ठ बड़े लोग हैं, वो लोग इनको बहुत प्रेम करते हैं और इनसे दोस्ती बनाए रखते हैं। ये लोग भी समाज के बड़े लोगों के साथ में मित्रता रखने वाले होते हैं और समाज के बड़े लोगों के साथ में उठने बैठने वाले होते हैं। ये लोग चंचल स्वभाव के होते हैं, यानी कि एक ही समय में बहुत सारी बातें सोचने वाले होते हैं और कई कामों को करने वाले होते हैं। यानी कि इनका मन ज़्यादा समय तक एक चीज़ में लगा हुआ नहीं रहता है। यदि व्यापार के विषय में ये कुछ सोचें तो ये कभी सोचते हैं कि ये व्यापार कर लेते हैं, कभी सोचते हैं कोई और व्यापार। यदि पढ़ाई लिखाई के विषय में सोचें तो उसमें भी यही सोचते रहते हैं कि ये पढ़ लें, फिर ये भी पढ़ लें। यदि प्रेम संबंधों आदि के विषय में सोचें तो उसमें भी ऐसा ही सोचते हैं। तो हर चीज़ में इनका मन हमेशा घूमता रहता है। ये बहुत सारी चीज़ें करना चाहते हैं, बहुत सारा धन इकट्ठा करना चाहते हैं। इस कारण से ये लोग कई काम करते हैं और कई रास्तों से धन भी कमाते हैं। ये लोग दिखने में सुंदर होते हैं, आकर्षक होते हैं और बोलने में निपुण होते हैं। ये लोग अपनी बातों से लोगों को आकर्षित कर लेते हैं, यानी कि अपनी बातों से लोगों को अपनी तरफ केंद्रित कर लेते हैं और साथ में लोगों को बेवकूफ़ भी बना देते हैं। ये लोग लालची, लोभी स्वभाव के होते हैं और जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं, यानी कि जो सोच लेते हैं वो करके ही रहते हैं। ये लोग थोड़े निर्दयी स्वभाव के भी होते हैं। निर्दयी का मतलब है कि ज़्यादा दया नहीं करते किसी पर। वैसे तो ये दया करते रहते हैं, लेकिन यदि कोई इनका फ़ायदा हो रहा हो या फिर कोई इनका काम बन रहा हो और उस काम के कारण दूसरे व्यक्ति का नुकसान हो रहा हो, भले चाहे कितना भी नुकसान हो जाए, लेकिन ये उस पर दया नहीं करते। और यदि कोई व्यक्ति इनके पैसे ले ले, यानी कि इनसे पैसे ले ले या फिर धन के रूप में कोई भी चीज़ ले ले, तो फिर ये उसमें भी दया नहीं करते, फिर उसको पैसे उससे लौटा के ही दम लेते हैं। लेकिन ये लोग धार्मिक स्वभाव के होते हैं और धर्म के कार्यों में लगे रहने वाले होते हैं। मित्रों, कुंडली में मंगल, गुरु, शुक्र और शनि की युति सामान्य फल देने वाली है।
ये युति यदि आपकी कुंडली में है तो आपको शंकर जी की उपासना करनी चाहिए, निश्चित रूप से लाभ होगा।